गुड मॉर्निंग एब्रिवान आज हम लोग क्लास वान एस्टी बुक का चेप्टर नमबर सेवेंग श्कूल इज फोन रिविजन करेंगे ये चेप्टर हम लोग पढ़ चुके हैं सारा आज हम लोग थोड़ा थोड़ा रिविजन करेंगे स्कूल प्रिंसिपाल प्लेशे सिन स्कूल एंड कीपिंग दो स्कूल क्लीन ये हमारा स्कूल का पिक्चर है बुक में एक स्कूल का पिक्चर दिया गया है School A school is a place where children study and learn about many things Children who go to school are called students All students wear special dress to school which is called uniform Student carries book and lunch box and a water bottle to school During the lunch break, they eat food from their lunch box यह एक स्कूल है यह स्कूल का भेन है भाइन स्कूल कैं है हमारा स्कूल एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे चिल्डरेन साते हैं सटॉडी करने के लिए पढ़ाई करने के लिए आते हैं और बोग स्कूल में बहुत सारे चीजों के बारे में सीखते हैं और स्कूल में क्या होता है Children's का सारे बच्चों के लिए एक यूनिफॉम होता है वो सारे एक जैसे कपड़े पहनके आते हैं और स्कूल में क्या लेके आते हैं लांच बॉक्स टिफिन बॉक्स बेक पैंसिल रोबर यह सारा स्कूल में लेके आते हैं और जो भी जब टिफिन ब्रेक होता है उस टाइम में वो लोग अपना अपना लांच बॉक्स जो लेके आते हैं वो टिफिन ब्रेक में खोलके खाते हैं यह है हमारे प्रिंसिपल दो प प्रिंसिपाल, he sits in his office, the principal looks after all the activities of the school, write the name of the principal of your school, यह हमारे प्रिंसिपाल होते हैं, the head of the school is called principal, हमारे स्कूल के head member जो है, उनको प्रिंसिपाल बोला जाता है, the head of the school is called principal, और यह क्या करते हैं, प्रिंसिपाल, हमारे स्कूल में जो सारा activities होता है, जो सारे problem होता है, या जो function होता है, उसको सारा अपने जिम्मेदारी उठाते हैं, write the name of the principal of your school, हमारे स्कूल के प्रिंसिपाल का नाम क्या है, बिरंची महाना सार, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे बिरंची महाना सार, ठीक है, places in school देखो, school में क्या-क्या place होते हैं, यह एक ला है, यह है classroom, classroom में क्या-क्या होते हैं, student, teachers, blackboard, table, chair, यह सारा होते हैं, और यह teacher पढ़ा रही है, और यह सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, the classroom is a room, where the teachers teach students, it has a table, board, and chair for all children, यह classroom में teachers पढ़ा रहे हैं, और यहाँ पर क्या-क्या है, table, chair है, board है, teacher है, students है, ठीक है, यह एक classroom है, then, assembly hall, यह assembly hall, है, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, prayers and function are held in the assembly halls, हमारा जो prayers होते हैं, जो morning में school जाते हैं, तो prayers बोलते हैं, यह assembly hall में बोला जाता है, और जो भी बोड़ा यह छोटा function होता है, वो assembly hall में होता है, ठीक है, आज हम लोग इतना पढ़ेंगे, फिर next class में यह बागी का जो है, हमारा थोड़ा revision करेंगे, thank you,